ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को Raksha Bandhan का पावन पर्व मनाया जाता है। इस दिन बहनें अपने भाई की कलाई में राखी बांधती हैं और अपने भाई की लंबी आयु के लिए, उनकी सुख समृद्धि के लिए और भाई और बहन के बीच हमेशा प्रेम का रिश्ता बना रहे, इसके लिए भगवान से प्रार्थना करती हैं। तो आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण होता है। बहनें अपने भाइयों की कलाई पर राखी बांधती हैं और भाई भी प्रसन्न होकर अपनी बहन को अपनी शक्ति सामर्थ्य के अनुसार उपहार देते हैं। इसलिए Raksha Bandhan के इस पावन पर्व को भाई और बहन के प्रेम का प्रतीक माना जाता है। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ Raksha Bandhan के बारे में। साल 2022 में Raksha Bandhan Kab Hai? देखिए, साल 2022 में Raksha Bandhan की तिथि को लेकर बहुत सारे संशय लोगों के मन में हैं। Raksha Bandhan हम 11 को मनाएं या 12 अगस्त को मनाएं, किस दिन Raksha Bandhan मनाना शुभ होगा और भाई को राखी बांधने का शुभ मुहूर्त क्या है, इस बारे में भी बहुत सारे प्रश्न आप लोगों के कमेंट बॉक्स में आ रहे हैं कि आप हमें Raksha Bandhan की सही जानकारी दीजिए। देखिए, आज की वीडियो में मैं Raksha Bandhan की संपूर्ण जानकारी आपसे शेयर करने वाली हूँ कि Raksha Bandhan कब है और पूर्णिमा तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है। विशेषकर Raksha Bandhan में भद्रा काल का महत्व होता है कि भद्रा काल के समय में हम राखी नहीं बांधते हैं, तो इसलिए भद्रा काल का समय कब होगा, कब से शुरू होकर कब भद्रा काल समाप्त होगा और किस समय हमें राखी बांधना चाहिए, किस प्रकार से राखी बांधना चाहिए, कौन सी वो गलतियां हैं जो राखी बांधते समय न तो भाई को और ना ही बहन को करनी चाहिए। तो Raksha Bandhan से संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। तो सबसे पहले बात करते हैं कि पूर्णिमा तिथि कब है, पूर्णिमा कब से शुरू हो रही है और कब समाप्त हो रही है। देखिए, श्रावण मास की पूर्णिमा तिथि प्रारंभ हो रही है 11 अगस्त को सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट से और पूर्णिमा तिथि समाप्त होगी 12 अगस्त को सुबह सात बजकर पाँच मिनट तक। तो ऐसे में पूर्णिमा तिथि 11 अगस्त को ही मान्य होगी, क्योंकि 12 अगस्त को सूर्योदयकालीन तिथि है, लेकिन बहुत थोड़े समय के लिए पूर्णिमा है, इसलिए पूर्णिमा की तिथि जो है वो 11 अगस्त को ही मान्य होगी। इसी दिन आप व्रत भी धारण करेंगे, क्योंकि पूर्णिमा के व्रत में जो चंद्रमा को अर्घ्य देते हैं हम, उसके बाद ही भोजन ग्रहण करते हैं या व्रत खोलते हैं या व्रत पूर्ण माना जाता है। तो ऐसे में 11 अगस्त को ही आप पूर्णिमा का व्रत भी धारण करेंगे और Raksha Bandhan का जो त्यौहार होता है वो भी 11 अगस्त को ही मनाया जाएगा। लेकिन जो लोग सूर्योदयकालीन पूर्णिमा में स्नान करते हैं या दान देते हैं या जो भी पितरों के निमित्त भी बहुत से लोग पूर्णिमा के दिन तर्पण इत्यादि भी करते हैं, तो ऐसे में 12 अगस्त को सुबह के समय, जो समय पूर्णिमा तिथि का है, जैसे सुबह सात बजकर पाँच मिनट तक पूर्णिमा है, तो इस समय तक आप स्नान दान इत्यादि कर सकते हैं। लेकिन जो लोग व्रत करते हैं वो 11 अगस्त को ही करेंगे व्रत और रक्षाबंधन भी 11 अगस्त को ही मनाया जाएगा। और अब बात करते हैं आज के दिन लगने वाले बहुत ही शुभ मुहूर्त के बारे में। देखिए, बहुत वर्षों के बाद इस तरह का संयोग आया है कि इस बार रक्षाबंधन के दिन बहुत सारे शुभ योग बन रहे हैं। जैसे कि 10 अगस्त को शाम सात बजकर पैंतीस मिनट से 11 अगस्त को दोपहर तीन बजकर इकतीस मिनट तक आयुष्मान योग रहेगा। 11 अगस्त को सुबह पाँच बजकर तीस मिनट से सुबह छह बजकर तिरपन मिनट तक रवि योग रहेगा और 11 अगस्त को ही दोपहर तीन बजकर इकतीस मिनट से 12 अगस्त को सुबह ग्यारह बजकर तैंतीस मिनट तक सौभाग्य योग रहेगा। तो बहुत सारे शुभ योग हैं, बावजूद इसके बहुत सारे संशय भी लोगों के मन में हैं, क्योंकि भद्रा काल विशेष रूप से बहुत महत्वपूर्ण होता है रक्षाबंधन में और होलिका दहन में, क्योंकि इस समय में ये दोनों ही कार्य नहीं किए जाते हैं। और 11 अगस्त को भद्रा काल प्रारंभ होने का समय है सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट से और समाप्त होने का समय है रात्रि में आठ बजकर इक्यावन मिनट पर। मतलब सुबह पूर्णिमा के साथ ही भद्राकाल प्रारंभ हो जाएगा और रात्रि में आठ बजकर इक्यावन मिनट तक भद्राकाल का समय रहेगा। तो ऐसे में प्रश्न उठता है कि हमें राखी कब बांधना चाहिए, क्योंकि भद्राकाल में तो राखी बांध नहीं सकते। देखिए, रक्षाबंधन तो 11 अगस्त को ही मनाया जाएगा, लेकिन आठ बजकर इक्यावन मिनट के बाद राखी बांधी जाएगी, क्योंकि इस समय तक भद्राकाल रहेगा। और अब बहुत से लोगों का प्रश्न होता है कि हमें उसी दिन अपने घर भी वापस जाना होता है, ऐसे में कोई ऐसा शुभ मुहूर्त जिस समय में हम राखी बांध पाएं और वो अच्छा शुभ मुहूर्त हो, तो इसके लिए प्रदोष काल में एक बहुत ही शुभ मुहूर्त है जो भद्रा काल का पुच्छ समय माना जाता है, उस समय में आप राखी बांध सकते हैं। और वो शुभ मुहूर्त होगा शाम को पाँच बजकर अठारह मिनट से शाम को छह बजकर अठारह मिनट तक। तो प्रदोष काल में ये एक घंटे का समय है। अगर आपको बहुत आवश्यक है राखी बांधना तो इस समय में आप राखी बांध सकते हैं, लेकिन यहाँ भी ध्यान रखना है आपको, क्योंकि छह बजकर अठारह मिनट के बाद भद्रा का मुख्य काल प्रारंभ हो जाएगा। उस समय में आप भूल से भी राखी नहीं बांधिएगा, क्योंकि वो समय बहुत ही अशुभ समय माना जाता है। तो अगर बहुत आवश्यक हो तो आप इस समय में राखी बांध सकते हैं। और एक और शुभ मुहूर्त है अभिजीत काल का, जिसे बहुत ही शुभ मुहूर्त माना जाता है। इस समय में किसी भी प्रकार का शुभ कार्य किया जा सकता है। तो 11 अगस्त को अभिजीत मुहूर्त का जो शुभ समय होगा सुबह ग्यारह बजकर सैंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक। ये भी लगभग एक घंटे का समय है, वैसे पूरा एक घंटा नहीं है, लेकिन इसी समय में आप चाहें तो राखी बांध सकते हैं। तो ये दो मुहूर्त हैं, लेकिन बहुत आवश्यक हो तभी इस शुभ मुहूर्त में आपको राखी बांधना चाहिए, नहीं तो आपको रात्रि आठ बजकर बावन मिनट के बाद राखी बांधना चाहिए। और साल 2022 में राखी बांधने का जो सबसे शुभ मुहूर्त है वो रात्रि आठ बजकर बावन मिनट से रात्रि नौ बजकर उनचास मिनट तक का है। वैसे इसके बाद भी आप राखी बांध सकते हैं, रात्रि के 11 बजे तक, साढ़े ग्यारह बजे तक भी राखी बांधी जा सकती है, लेकिन राखी बांधने का जो सबसे शुभ मुहूर्त है वो रात्रि आठ बजकर बावन मिनट से नौ बजकर उनचास मिनट तक है। अगर आप इस समय में राखी बांधते हैं तो ये बहुत शुभ होगा। ऐसा माना जाता है कि शुभ समय में बांधी गई राखी से शुभ फलों की प्राप्ति होती है और रक्षाबंधन में शुभ मुहूर्त का विशेष महत्व होता है। तो इस समय में अगर आप राखी बांधते हैं तो शुभ फलों की प्राप्ति होगी, जैसे कि सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है, भाई बहन के बीच प्रेम बना रहता है, और भाई और बहन दोनों का ही जीवन सुखमय होता है। तो ये बहुत शुभ मुहूर्त जो मैंने आपको बताए हैं राखी के। बाकी इसके अलावा भी आप साढ़े ग्यारह बजे तक रात्रि में राखी बांध सकते हैं। वैसे इस बार Raksha Bandhan को लेकर इतना अधिक संशय है कि कई जगह पर 11 अगस्त को और कई जगह पर 12 अगस्त को भी राखी मनाई जाएगी। तो आपके यहाँ Raksha Bandhan किस दिन मनाया जा रहा है, इसके बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अब बात करते हैं कि Raksha Bandhan के दिन भाई को राखी बांधते समय किस बात का ध्यान रखना चाहिए। देखिए, Raksha Bandhan का दिन बहुत पवित्र दिन होता है, बहुत शुभ दिन होता है। बहनों के लिए ये त्यौहार बहुत महत्वपूर्ण होता है। वो अपने भाई की लंबी आयु के लिए हर क्षण भगवान से प्रार्थना करती हैं। उनके मन की कामना सिर्फ इतनी होती है कि मेरा भाई हमेशा सुखी रहे, समृद्ध रहे, उसके परिवार में कभी भी किसी प्रकार की कोई कमी ना आए। तो इसके लिए बहनें हर क्षण अपने भगवान से, अपने इष्ट देवता से प्रार्थना करती हैं। तो आज का दिन बहनों के लिए और भाइयों के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो इसलिए कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि जब आप राखी बांधते हो तो उस समय में भाई का मुख पूर्व दिशा की तरफ होना चाहिए, बहन का मुख पश्चिम दिशा की तरफ होना चाहिए। ऐसा प्रयास करना चाहिए। लेकिन मान लीजिए कि ऐसी व्यवस्था ना हो कि भाई बहन के मुख पूर्व या पश्चिम दिशा की तरफ हो, क्योंकि घर में कई बार इस प्रकार की व्यवस्था नहीं होती है, इस प्रकार का स्थान नहीं हो पाता है, तो भी इस बात का ध्यान अवश्य रखिए कि किसी का भी मुख दक्षिण दिशा की तरफ ना हो। न तो भाई का मुख दक्षिण दिशा की तरफ होना चाहिए, ना ही बहन का मुख दक्षिण दिशा की तरफ होना चाहिए जब वो राखी बांधती है तो। तो इस बात का अगर आप ध्यान रखेंगे तो बहुत ही श्रेष्ठ होगा। दूसरी चीज़, किसी का भी सिर खुला नहीं होना चाहिए, बहन का सिर भी ढका होना चाहिए और भाई का सिर भी ढका होना चाहिए। सिर ढककर ही राखी बांधना चाहिए और सिर ढककर ही राखी बंधवाना चाहिए। तो इस बात का भी ध्यान जरूर रखिए। बहनें अपने सिर पर कोई दुपट्टा डाल सकती हैं। बेशक आपकी शादी नहीं हुई है, आप अनमेरिड हैं, तब भी आप अपने सर पर दुपट्टा डालकर ही भाई को राखी बांधिए। और भाइयों को भी अपने सिर पर रुमाल रख लेना चाहिए। राखी बांधते समय इस बात का ध्यान अवश्य रखिए कि दोनों का सिर ढका हुआ हो। और अगला जो नियम होता है राखी का, कि जब बहनें भाई को राखी बांधती हैं तो राखी बांधने के बाद भाई को चाहिए कि वो बहन को उपहार अवश्य दे। जो भी आपकी शक्ति हो, जो भी आपकी सामर्थ्य हो, अपने सामर्थ्य के अनुसार बहन को उपहार जरूर देना चाहिए। देखिए, घर की लड़कियां घर की लक्ष्मी मानी जाती हैं और लक्ष्मी का सम्मान हमेशा लक्ष्मी के द्वारा ही किया जाता है। तो जब आपको राखी बांधी जाती है उस समय खाली हाथ राखी मत बंधवाइए, अपनी सामर्थ्य के अनुसार अपनी बहन को उपहार जरूर दीजिए। वैसे तो आज के दिन अपनी बहनों को वस्त्र देना सबसे श्रेष्ठ माना जाता है, लेकिन अगर आप वस्त्र नहीं दे पाते हैं तो भी जो भी आप चाहते हैं, जो भी आपकी इच्छा हो, अपनी इच्छा के अनुसार कुछ न कुछ जरूर दीजिए। तो Raksha Bandhan से संबंधित ये कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही ज़रूरी नियम है जिनका पालन करना अत्यंत आवश्यक है। तो आशा करती हूँ आज की जानकारी आपके लिए अवश्य उपयोगी होगी। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, थोड़ी सी भी आपके लिए हेल्पफुल हो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि राखी को लेकर, Raksha Bandhan को लेकर, तिथि और शुभ मुहूर्त को लेकर इस बार बहुत सारे संशय बहुत से लोगों के मन में हैं। तो अगर आप वीडियो शेयर करते हैं, किसी का संशय दूर करने में उसकी मदद करते हैं, तो निश्चित ही आपको भी आशीर्वाद भगवान का प्राप्त होता है।
और जो भक्त इस चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।